Hello, welcome to Masala Menu. मैं मंजू, आपकी कुकिंग दोस्त। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत मज़े में होंगे, बहुत खुश होंगे। तो आज आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही टेस्टी, क्रीमी, यमी डेज़र्ट। आम से बनाएंगे इस डेज़र्ट को और आम का सीज़न भी चल रहा है, तो चलिए बनाते हैं इसको। बहुत ही यमी है, बहुत ही क्रीमी है, झटपट से बन जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है एक आम, मीठा वाला आम है ये, और इसको मैंने धो के छील के और छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। अब इसकी प्यूरी बना लेंगे। तो आम काफ़ी मीठा है तो इसलिए मैं यहाँ पर कम चीनी का इस्तेमाल करूँगी। सिर्फ दो चम्मच मैं यहाँ पे चीनी इसमें डाल रही हूँ। और आम और चीनी की हम जो है अब प्यूरी बना लेंगे। तो ये मैंने प्यूरी बना ली है आम की। और अब इसके साथ में हम इस्तेमाल करेंगे हमारी Whipped Cream. तो Whipped Cream घर पे कैसे बनाते हैं, इसकी जो वीडियो है मैंने पहले ही आपके साथ शेयर की हुई है। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन में इसका लिंक दे दूँगी और आप उसी क्रीम से इस डेज़र्ट को बनाइएगा। बहुत ही टेस्टी डेज़र्ट बनेगा ये आपका, थिक और क्रीमी डेज़र्ट बनेगा। तो मैंने एक बॉल में थोड़ी सी जो है ये आम की प्यूरी निकाल ली है। थोड़ी-थोड़ी करके हम इसमें आम की प्यूरी डालेंगे। जितना आपको इसमें आम का फ्लेवर या कलर चाहिए या जितना आपको अच्छा लगता है आप उसके अकॉर्डिंग इसमें जो है मैंगो प्यूरी ऐड कर सकते हैं। और एक कप जो है इसमें मैं ये Whipped Cream ऐड कर दूँगी। तो Whipped Cream और आम की प्यूरी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी मैंने थोड़ा सा ही मैंगो का प्यूरी इसमें डाला है, अभी इसमें और जाएगी मैंगो की प्यूरी। तो थोड़ी सी प्यूरी और ऐड कर देते हैं और थोड़ी सी प्यूरी हम बचा करके रखेंगे ऊपर इसको गार्निश करने के लिए। झटपट से बन जाता है डेजर्ट। और Whipped Cream बनाना बहुत ही आसान है। मैंने आपको वीडियो इसका शेयर किया हुआ आपके साथ, आप उसको चेक कर सकते हैं। देखिए कितना प्यारा कलर आया है ये हमारा Whipped Cream और मैंगो प्यूरी का। तो हमारा डेजर्ट बन के बस अभी फटाफट से तैयार हो जाएगा एक मिनट में। यहाँ मैंने दो ग्लास लिए हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर जो Whipped Cream और मैंगो प्यूरी हमने मिक्स की थी पहले नीचे, उसको हम इस तरह से दो चम्मच में इसमें डाल देती हूँ। आधा हम इसको फिल कर देंगे ग्लास को मैंगो प्यूरी से। तो हाफ ग्लास मैंगो प्यूरी भरने के बाद हम इसको टैप कर लेंगे ताकि क्रीम जो है एक लेवल में सेट हो जाए। और अब इसके ऊपर हम डालेंगे Whipped Cream. बचे आधे ग्लास को हम इस Whipped Cream से फिल कर देंगे और उसके ऊपर थोड़ी थोड़ी सी जो mango cream हमने बनाई थी, सॉरी मैंगो प्यूरी जो हमने बनाई थी, वो मैंगो की प्यूरी थोड़ी सी इसके ऊपर लगा देंगे। और फिर कुछ कटे हुए आम के पीसेस से और ड्राई फ्रूट से आप इसको डेकोरेट कर लें और एकदम चिल्ड आप इसको सर्व करें।
तो हमारे ये बहुत ही यमी और क्विक mango mousse बनके तैयार है। बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आता है। तो अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा। अगर कुछ पसंद नहीं आया हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। और एक बार ज़रूर से इस mango mousse को अपने घर पे ट्राई कीजिएगा। मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये कैसा लगा। तो आज के लिए बस इतना ही। आप इंजॉय करें इस यमी mango mousse को अपनी फैमिली के साथ। फिर मिलूँगी आपसे एक नई और इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। Thank you for watching and have a good day.